Hey guys, welcome back to my channel Trading University. So guys, आज हम बात करेंगे एक ऐसी trading strategy के बारे में जो कि option बाइंग और option सेलिंग दोनों में ही अप्लाई होती है। उसके दोनों में क्या सिग्निफिकेंस है, क्यों करा जाता है इसको, कब करा जाता है, एक एक चीज के बारे में बात करेंगे। बने रहिएगा वीडियो में। और अगर आप हमारी वीडियोस पे लाइक नहीं कर रहे, कमेंट नहीं कर रहे, so guys please like share subscribe to our channel and do comment on our videos. Basic से बेसिक डाउट मैं क्लियर करता हूं आपकी वीडियोस में। एक एक चीज बताऊंगा, एक एक चीज स्ट्रैडल के बारे में जो हमारा आज की वीडियो का टॉपिक रहेगा उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सो गाइस चलते हैं सीधा स्ट्रैडल के ऊपर। सो गाइस स्ट्रैडल आपकी एक ऐसी ऑप्शंस की टेक्निक होती है, एक ऑप्शंस की strategy होती है, ठीक है। कुछ नहीं होता, बहुत आसान है। मैं बोलूंगा कि straddle is probably the easiest easiest to work. मतलब इसमें क्या है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना होता और it is a very good profitable strategy. अच्छे अच्छे ऑप्शंस के जो प्लेयर्स हैं, अच्छे अच्छे मार्केट में जो लोग पैसे बना रहे हैं इसमें, उनको पता है क्या चीज होती है और कितनी पावरफुल होती है ये। सो गाइस अगर हम स्ट्रैडल की बात करें तो पहली बात तो आपको ये समझनी पड़ेगी कि दो तरीके का स्ट्रैडल होता है। एक होता है long straddle, एक होता है आपका long straddle, ठीक है, और इसी में एक आपका होता है शॉर्ट स्ट्रैडल, ठीक है। सो गाइस पहले हम long straddle के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम आएंगे आपके शॉर्ट स्ट्रैडल के ऊपर। तो दो ही तरीके का होता है, इसमें कुछ ज्यादा इतना कुछ हैवी कुछ नहीं होता, बहुत आसान होता है, बहुत बड़ा चढ़ा के समझाया जाता है इसको, बेसिक से एडवांस लेवल तक। आज हम स्ट्रैडल की बात करेंगे, ठीक है। तो पहले पकड़ते हैं गाइस अपने पहले को और फिर दूसरे को पकड़ेंगे, ठीक है। अब एक चीज बताओ मेरे को, ठीक है, हमने टॉपिक डिस्कस कर लिया, अभी हम पढ़ेंगे long straddle. सो गाइस पहली बात तो आपको ये पता होनी चाहिए कि long straddle क्या होता है। आपका long straddle होता है आपका, it is an option buying technique या option बाइंग strategy, ठीक है। It is an option buying strategy मैं बोलूंगा इसको, ठीक है। और शॉर्ट स्ट्रैडल होता है आपका option सेलिंग strategy. अब मेरे को एक चीज बताओ, अभी हमने बात करी long straddle के बारे में। long straddle मैंने बताया आपको option बाइंग की एक strategy होती है। इसमें करते क्या है, अगर आपने मेरी बेसिक्स ऑफ ऑप्शंस की वीडियो नहीं देखी तो उसको गो चेक it out. उसमें मैं बात करता हूँ, एक एटीएम स्ट्राइक होती है आपकी, ठीक है, एटीएम स्ट्राइक होती है, उसको कहते हैं हम एट द मनी स्ट्राइक, ठीक है। उसको भाई हम कहते हैं at the money strike, strike price जिसको हम कहते हैं, एसपी बोल दो। एटीएम अगर मान लो अभी आपका जो निफ्टी है वो खड़ा है इक्कीस छह सौ चार पे, इक्कीस छह सौ दस पे या इक्कीस पांच सौ नब्बे पे, इन सारी जो आपकी प्राइजेस हैं, इन सारे जो प्राइजेस हैं जो आपके निफ्टी के, इसमें क्या है, इसमें जितना भी जो स्ट्राइक प्राइस जो nearest ATM at the money जो इस टाइम चल रहा होगा वो बनेगा, जिसमें आपका एटीएम स्ट्राइक प्राइस बनेगा ना, वो होगा आपका इक्कीस छह सौ का, ठीक है। अब हमने बात कर ली कि हमारा एट द मनी स्ट्राइक कौन सा होता है। हमने अभी हम long straddle की बात करें, long straddle में हमने भी ये डिस्कस किया कि long straddle is an option buying technique, not an option selling technique. Option selling technique कौन सी होती है? option सेलिंग टेक्निक होती है आपकी शॉर्ट स्ट्रैडल। long straddle में, ठीक है, हमने बात कर ली, अभी option बाइंग टेक्निक है। At the money strike price मान लो इक्कीस छह सौ का चल रहा है, तो अगर आपको स्ट्रैडल अगर आपको आपका straddle एग्जीक्यूट करना है ना, तो उसमें आप कैसे ट्रेड डालोगे, इसमें आप ऐसे, आप क्या करते हो, आप क्या करोगे, अगर मान लो इक्कीस छह सौ एट द मनी स्ट्राइक है, तो आप क्या करोगे, आप डिपेंडिंग आप कितने लॉट्स कर रहे हो, बट आप इसमें क्या करते हो, इसमें आप एक lot at the money CE buy करते हो, सीई बाय प्लस एक lot at the money PE buy, ठीक है। ये होता है आपका कॉन्सेप्ट long straddle का। बहुत सिंपल है, कुछ इसमें कुछ रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत बढ़ा चढ़ा के बताया जाता है, but this is very very simple. अब मेरे को एक चीज बताओ, अब हमने बात करी कि long straddle होता है क्या, long straddle में क्या करते हैं, long straddle में आपको क्या करना होता है, पहली बात तो आपको पता होनी चाहिए, इसमें जो क्वांटिटी रहती है ना सीई और पीई बाय की, वो सेम रहती है। इसमें जो आपकी क्वांटिटी रहेगी ना वो सेम रहेगी, अगर आप सीई बाय कर रहे हो या पीई बाय कर रहे हो, दोनों की क्वांटिटी इसमें सेम रहती है, ठीक है। अब एक लॉट आपको सीई बाय करना है, एक लॉट आपको पीई बाय करना है long straddle के केस में। सेम स्ट्राइक प्राइस का, सेम स्ट्राइक प्राइस का मेरा मतलब क्या है, at the money strike price का। गाइस जब भी हम straddle एग्जीक्यूट करते हैं, जब भी हम straddle जो आपकी trading strategy होती है उस पर काम करते हैं, उससे पैसा बनाते हैं, हम हमेशा, चाहे वो लॉन्ग हो straddle चाहे वो शॉर्ट हो, हम हमेशा at the money strike price use करेंगे। कुछ नहीं है, रूल है, हमेशा यही होगा, ठीक है। अब मेरे को एक चीज बताओ, अब मेरे को एक चीज बताओ, अब आपको मेरे को बताना है long straddle की हमने बात करी, अब हम थोड़ा मार्केट का सिनेरियो लेते हैं। अब हम मान लो मार्केट के सिनेरियो के बारे में बात कर रहे हैं थोड़ा। हमें ये पता है कि जो हमारा निफ्टी है वो करीबन बाईस हजार है मान लो, या था, ठीक है, और यहाँ पे वो इक्कीस पांच सौ पे है मान लो, ठीक है। और हो क्या रहा है निफ्टी में, मेरे को एक चीज बताओ, वो गिरा यहाँ से बाईस हजार पे एक सेलिंग आपको देखने को मिली, ठीक है, एक सेलिंग आपको देखने को मिली, सेलिंग प्रेशर था। सेलिंग प्रेशर हो सकता है लॉन्ग अनवाइंडिंग की वजह से हो। आज अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी मेरे चैनल पे, गो चेक इट आउट, उसमें मैंने चार टर्म्स को एक्सप्लेन किया है, long buildup, long unwinding, short buildup and short covering. फिर आपको समझ आएगा कि सेलिंग क्यों होती है मार्केट में, या प्रॉफिट बुकिंग क्यों आती है, प्रॉफिट बुकिंग की एक्चुअल टर्म जो होती है लॉन्ग अनवाइंडिंग, उसका क्या मतलब होता है, ठीक है। मार्केट में सेलिंग आ गई बाईस हजार से गिरते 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 वो मार्केट आ गई आपकी इक्कीस पांच सौ, ठीक है। अब मान लो इक्कीस पांच सौ से बाउंस कर रही है, वेव्स में ट्रैवल करती है मार्केट हमेशा, मान लो यहां से बाउंस करी मार्केट, ठीक है, अब यहां से मार्केट बाउंस करी, तो भैया हम long straddle को कैसे एग्जीक्यूट, पहली बात तो long straddle का आपका ये मतलब होता है, long straddle में क्या होता है, it is a buying position में बात कर ली। एंड अगर मान लो आपको जिस लेवल पे आप खड़े हो आपको लग रहा है या तो मार्केट बढ़ेगी या तो गिरेगी, दो ही सिनेरियो होते हैं मार्केट में। अब इक्कीस पांच सौ का जो लेवल है आपका, इक्कीस पांच सौ से बाउंस बैक कर रही है, और आपने क्या कर रखा था, जब इक्कीस पांच सौ एक एटीएम स्ट्राइक था ना, तो आपने क्या करा, आपने सीई बाय कर लिया और आपने पीई बाय कर लिया, दोनों आपने सेम क्वांटिटी बाय करी, सेम क्वांटिटी, ठीक है, आपने दोनों की सेम क्वांटिटी बाय करी। अब मेरे को बताओ, मान लो just to give you an example, जब आपने बाय करी सीई का प्राइस था नब्बे रुपए और जो आपका पीई बाय का प्राइस था वो एक सौ दस रुपए था। ये एग्जांपल है, हो सकता है उल्टा हो सकता है, ज्यादा हो सकता है, कम हो, just to give you an example, ठीक है। सीई बाय का जो प्राइस है वो नब्बे है और जो आपका पीई बाय का प्राइस है वो एक सौ दस है। अब मेरे को एक चीज बताओ, अगर ये इक्कीस पांच सौ के लेवल से मार्केट ने बाउंस लिया, ठीक है, एक बुलिश एंगल्फिंग बनाई या फिर एक डोजी बनाई, एक हैमर बनाई, कुछ भी बना के बाउंस लिया, ठीक है, बाउंस आना चाहिए मार्केट में, तो होगा क्या? पहली बात तो बिना जब भी स्ट्रैडल कर रहे हो बिना एसएल के ट्रेड ही नहीं करना। एसएल क्या होता है सर? स्टॉप लॉस होता है हमारा एसएल, और कुछ नहीं होता कि हमें कितना लॉस हो सकता है किसी पोजीशन में। दोनों जब भी आप एग्जीक्यूट करोगे, मान लो आपकी जो सी बाय में जो आपका स्टॉप लॉस है वो करीबन मान लो पिचासी अस्सी रुपए का है और जो पी बाय की पोजीशन में आपका एसएल है वो करीबन 95 या सौ रुपए का है, ठीक है। तो अगर मार्केट ऊपर जा रही है तो आपको पी बाय में लॉस होगा, ठीक है, बट ये कितना लॉस होगा भाई? आपने तो एसएल लगा रखा है, आपने तो एसएल लगा रखा है। अगर पी बाय का एसएल हिट हो गया तो इसका तो एसएल, एसएल हिट नहीं, इसका तो होएगा ही नहीं, इसका तो हिट ही नहीं होगा एसएल। तो होगा क्या, एक टाइम के बाद जब मार्केट रैली देना शुरू करेगा तो जब आप पी बाय की पोजीशन से एग्जिट कर जाओगे ना, जो आपकी पी बाय की पोजीशन है आप उसको एग्जिट कर दोगे, तो सी बाय की पोजीशन में आपको इतना प्रॉफिट हो चुका हो सकता है जो आपकी सी बाय का जो आपका option है वो डेढ़ सौ पहुंच जाए, और इसमें मान लो आपको लॉस आपको दस पॉइंट का है, ठीक है, तो आपको कंबाइंड प्रीमियम जितना आपको मिला कितना हुआ उसमें, इसमें मिले साठ रुपए, सी बाई की पोजीशन में मिले सिक्सटी रुपीज, और इसमें आपको लॉस हुआ दस का, आप अभी भी तो फिफ्टी पॉजिटिव में हो, बट इसमें आपका लॉस देखो ना कितना कम था। अगर मार्केट नीचे चली जाती तो आपको जो सी बाय था वो एग्जिट हो जाता, जो आपका एसएल हिट होता, तो पी बाय की पोजीशन में आपको प्रॉफिट हो रहा होता। डिपेंडिंग कि आपका टारगेट क्या है, डिपेंडिंग आप किन रेजिस्टेंस तक होल्ड करोगे, किन सपोर्ट्स तक होल्ड करोगे, डिपेंडिंग कि मार्केट ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, तो ये कंडीशन यूज होती है। जो आपका long straddle होता है, it is an option buying position, same strike price at the money का हम सीईपी बाय करते हैं बिना एसएल के। आपको पता है मार्केट में ट्रेड नहीं करते, trading इसलिए नहीं करते क्योंकि यार हमारा सिंपल कॉन्सेप्ट है यार, हमारा सिंपल कॉन्सेप्ट है, हमें मार्केट में ना हमें लाइफ टाइम रुकना है, मतलब वो स्टेज आनी नहीं चाहिए कि हमारा अकाउंट ब्लोन हो गया, हमारा डीमैट अकाउंट में पैसे नहीं, वो स्टेज नहीं आएगी। वो स्टेज पता है कब नहीं आएगी? जब आपको पता हो कि trading साइकोलॉजी क्या होती है आपकी, जो trading साइकोलॉजी आपकी वो क्या होती है, trading साइकोलॉजी क्या होती है, हल्का सा बताता हूँ इसके बारे में। अगर आपको आपका रिस्क टू रिवॉर्ड पता है, अगर आपको आपका टारगेट पता है, आप, आपको एंट्री पता है, ठीक है, आपको आपका स्टॉप लॉस पता है, कभी भी किसी भी ट्रेड में एंट्री लेते हो ना, मैं आपको ये हमेशा बताता हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये नहीं होती कि आप उस ट्रेड में कितना पैसा बनाओगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि आपका उस ट्रेड में लॉस कितना हो सकता है, कितना आप एसएल, कितना मार्केट को पैसा दे सकते हो। वो होता है एक एक्चुअल ट्रेडर का माइंडसेट, जिसको मैं trading माइंडसेट बोलता हूँ, ट्रेडर्स माइंडसेट बोलता हूँ। अगर आपको पता है इस ट्रेड में मान लो मेरा हजार का लॉस, पांच हजार का, दस लाख का, एक करोड़ का, पचास लाख का लॉस होगा, डिपेंडिंग कि आपका कैपिटल कितना है, आपकी अर्निंग्स कितनी है, ठीक है। तो अगर आपको पता है कि आपका यार इतना लॉस हो सकता है, प्रॉफिट तो चलो देखी जाएगी, लॉस पता होना चाहिए, सबसे पहले लॉस पता होना चाहिए। तभी मैंने आपको ये बोला कि जो मेरी, अगर मान लो मार्केट ऊपर जा रही है, अगर जो मार्केट मान लो ऊपर जा रही है, मार्केट ऊपर जा रही है, पी बाय आप निकल जाओगे, ऐसे लेट हो जाएगा, सी बाय की तो पोजीशन अभी भी होल्ड है, तो कंबाइंड प्रीमियम में तो आपको प्रॉफिट ही होगा, बट इसमें आपका लॉस, जो आपका रिस्क था वो कितना कम है। Trading is all about probability कि क्या रिस्क चांसेस हैं, कितना आप खेल सकते हो, कितना कैपिटल लगा के। कि आपकी जो trading साइकोलॉजी होती है ना, कि जो एक ट्रेडर का माइंडसेट होता है, सारा खेल उस चीज का है। आप कोई भी strategy यूज कर लो, अगर आपकी trading साइकोलॉजी ठीक नहीं है ना, आप पैसे नहीं बना पाओगे। चाहे आपकी strategy कितनी ज्यादा प्रॉफिटेबल हो, चाहे आपकी strategy कितना ही R O I, R O C, आपको कितना ही रिटर्न दे देगी, बट अगर आपका trading साइकोलॉजी, अगर आपका trading का जो माइंडसेट है ना, वो उसका बुरा खेल है। अगर ये ठीक नहीं है ना, तो आप straddle कर लो, आप स्ट्रैंगल कर लो, आप आयरन कॉन्डोर कर लो, जिनके, जिनके बारे में मैं आगे वीडियोस लेके आ रहा हूँ आपके लिए बहुत ही ज्यादा बढ़िया बढ़िया। सो गाइज अभी हमने बात करी थी, वापस आ जाते हैं long straddle के ऊपर। तो गाइज अभी हमने बात करी थी long straddle, ठीक है। मैं आपको पूरा एग्जीक्यूशन बताया इसका क्या से क्या करना होता है, option का प्राइस में आपको कैसे फर्क पड़ता है। अगर वो ऊपर जा रही है मार्केट तो आपका पी जो है उसमें तो एसएलएट हो गया आपका, सी वाली पोजीशन आपकी होल्ड है, कब तक होल्ड है वो टारगेट्स तक होल्ड है, ठीक है, आपके टारगेट्स तक होल्ड है। सिमिलरली अगर मान लो मार्केट गिर रही है, मार्केट गिर रही है, तो हमें ये पता है, जब हमें पता है कि मार्केट हो सकता है गिरे, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम straddle क्रिएट कर लेंगे। अगर आपको बाइंग की पोजीशन में एंट्री होने की, बाइंग में लोगों को प्रॉफिट ज्यादा होता है, इसलिए लोग कहीं ना कहीं अट्रैक्ट होते हैं ग्लैमर की तरफ option बाइंग के, ठीक है। straddle में हमें क्या करना है, यहाँ पे सी पी बाय कर लेना है। कितना बाय करना है, सेम क्वांटिटी। मैं बोलता हूँ कायदे से रूल्स के अकॉर्डिंग आपको सेम क्वांटिटी बाय करनी चाहिए, बट इसमें भी ना सारा खेल रिस्क मैनेजमेंट का है। अगर आपको प्रॉफिट ज्यादा चाहिए तो आप क्या करोगे, जब मार्केट गिरेगी तो आप सी के जो लॉट्स होंगे ना वो कम लोगे और पी के लॉट ज्यादा लोगे, सब कुछ। बट रिकमेंडेड सी पी में इट्स फिफ्टी फिफ्टी, मतलब वन इज टू वन का रेशो रहना चाहिए। चाहे पाँच पाँच लॉट करो, पाँच पाँच लॉट का भी रेशो वन इज टू वन ही होता है, ठीक है। तो डिपेंडिंग कि आपकी क्या रिस्क मैनेजमेंट है, क्या साइकोलॉजी आपकी, आप कितने लॉट्स ट्रेड करते हो। तो ऊपर भी भाई सी पी बाय कर लिया, स्टॉप लॉस लगा दिया, सी का option मान लो खरीदा, मान लो बाईस हजार पे, जो बाईस हजार एट द मनी स्ट्राइक थी उस टाइम, बाईस हजार जो आपकी एट द मनी स्ट्राइक थी, उसका जो ये एटीएम स्ट्राइक है, ठीक है, ये एटीएम स्ट्राइक है। अगर मान लो सी का प्राइस उस टाइम चल रहा था मान लो एक सौ दस रुपये, पी का प्राइस चल रहा था मान लो एक सौ बीस रुपये, ठीक है, इसमें आपका एसएल था दस पॉइंट का, ठीक है, इसमें आपका एसएल था दस पॉइंट का या पंद्रह पॉइंट का, पंद्रह पॉइंट का एसएल था। मान लो इसमें आपका एसएल हिट हो गया, बट ये पोजीशन आपकी होल्ड है। मान लो जब आपने इसको, इसको निकाला ही एक सौ सत्तर की थी, ठीक है, तो आपको कंबाइंड प्रीमियम कितना मिला, फिफ्टी माइनस टेन, आपका चालीस रुपये जो आपको option प्राइस पे मिले हैं वो आपका क्या है, वो आपका है जो आपको चालीस रुपये मिले हैं, दिस इज प्योर प्रॉफिट. और यार इसमें पता है टेंशन क्यों नहीं होती आपको, इसमें आपको टेंशन इसलिए नहीं होती क्योंकि यार आपने सेम पोजीशन ले रखी है ऊपर नीचे की, कितना ही डीके मारेगी वो, कितना ही थीटा डीके आपको फ्राइडे मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे को मिलेगा। बट गाइस हमें एक चीज का जरूर ध्यान रखना है, थर्सडे को क्योंकि एट द मनी स्ट्राइक जो होती है उसमें आपको डीके बहुत मिलता है। डीके से मेरा मतलब क्या है, डीके से मेरा मतलब है जब ऑप्शंस की एक्सपायरी होती है ना, सो जो थीटा प्ले में आता है, जब ऑप्शंस का जो प्रीमियम है वो कम होता रहता है क्योंकि उनके पास कम टाइम होता है जीने के लिए, तो हमें क्या करना है, हमें बाइंग अवॉइड करनी है। बाइंग से मेरा मतलब क्या है, हमें लॉन्ग straddle अवॉइड करना है। अगर आपको किसी दिन लग रहा है ना, अगर आपको किसी दिन लग रहा है मार्केट के टेक्निकल्स के हिसाब से कि मार्केट एक रेंज में फंस चुकी है पचास सौ पॉइंट की, ठीक है, मार्केट एक रेंज में फंस चुकी है पचास सौ पॉइंट की, तो हम इसे कैसे बच सकते हैं, हम इससे बच सकते हैं, हमें लॉन्ग straddle नहीं करना है। अगर आपने लॉन्ग straddle कर दिया ना, पता है क्या होगा इवेंचुअली, क्या होगा, अगर मान लो फ्राइडे है बच जाओगे, अगर निफ्टी में ले रखा है, मंडे है बच जाओगे, ट्यूसडे बच जाओगे, बट अगर वेडनेसडे थर्सडे में कर लिया ना और मार्केट रेंज में है, तो आपका जो थीटा है ना, जो आपका थीटा डीके है वो प्ले में आ जाएगा। जो आपका थीटा डीके है ना वो प्ले में आ जाएगा। थीटा डीके प्ले में आएगा, वो क्या करेगा, वो प्रीमियम्स को कम करता रहेगा। तो वो प्रीमियम्स को कम क्यों करता रहेगा, क्योंकि जो उनकी लाइफ है, जो उनका जीने का समय है वो कम होता जा रहा है। तो इसलिए जो प्रीमियम कहते हैं डीके हो रहा है, जो टाइम वैल्यू होती है एक option की, दो वैल्यूज होती है, एक इंट्रिंसिक वैल्यू, टाइम वैल्यू। जब हम बात करते हैं कि टाइम वैल्यू option की कम हो रही है तो उसमें हमें लॉन्ग straddle अवॉइड करना है। लॉन्ग straddle में इसमें पता क्या होगा, जब मार्केट कंसोलिडेट करेगी ना तो वेडनेसडे थर्सडे में तो सीईपी दोनों का प्राइस कम होता रहेगा, आपको समझ ही नहीं आएगा, अपने बाल खुजाते रह जाओगे, दोनों पोजीशन में लॉस हो रहा है। और मार्केट मान लो हल्की सी ऊपर जाएगी तब भी दोनों में लॉस होगा। क्यों होगा, थीटा डीके के कारण, थीटा डीके के कारण होगा और कोई रीजन नहीं है। तो लॉन्ग straddle आप कर रहे हो, आप शॉर्ट straddle कर रहे हो, अब जो मैं वीडियो बनाऊंगा आपके लिए वो शॉर्ट straddle पे रहेगी, जो नेक्स्ट वीडियो आएगी। सो स्टे ट्यून्ड, देखते रहिएगा और, और बहुत तगड़ी option strategy लेके आता रहूंगा। यार जो भी strategy होती है ना आपकी, चाहे वो straddle हो, कोई भी option बाइंग टेक्निक कर रहे हो आप, कोई भी option सेलिंग टेक्निक कर रहे हो, हर चीज की ना करने की एक मार्केट होती है।
ये नहीं कि आप मार्केट में घुस गए, कूद गए, सीधा स्ट्रैडल बना दिया, कोई ये नहीं देखा कि कौन सा डे है आज, कि निफ्टी में जो हम मैंने option बाय करा है उसकी कब की एक्सपायरी है, उसके जो ऑप्शंस हैं उनको कितना टाइम बचा है जीने के लिए। तो ये सारे फैक्टर्स, option चेन देखनी पड़ती है। बेसिक्स ऑफ option चेन की मैंने वीडियो नहीं देखी, मैंने उसके बाद एक एनालिसिस में भी वीडियो बनाई थी कि कैसे हम option चेन को देख के पैसा बनाते हैं। हमें मैक्स पेन देखना होता है, अगर आपने मेरी मैक्स पेन की वीडियो नहीं देखी तो गो चेक इट आउट। उसमें मैंने बताया कि option सेलर को सबसे ज्यादा प्रॉफिट कौन से स्ट्राइक प्राइस पे होता है एक्सपायरी वाले दिन या किसी और डे पे, वो होता है आपका max pain point. Max pain point में मैंने ये भी बताया था कि सबसे ज्यादा दर्द, वो जो पेन जो टर्म है ना मैक्स पेन, वो बायर को होता है, क्योंकि होता क्या बायर जब मैक्स पेन के अकॉर्डिंग उसी टाइम जब मार्केट उसी रेंज में घूमती रहेगी ना, मान लो मान लो आपका मार्केट इस रेंज में घूम रही है, ठीक है, थोड़ा बड़ा बना देता हूँ, मान लो मार्केट आपकी इस रेंज में घूम रही है, ठीक है, और ये है इक्कीस पाँच सौ का लेवल, इक्कीस चार सौ ये है, ऊपर है इक्कीस छह सौ, ठीक है। मान लो आपका मैक्स पेन पॉइंट अगर इक्कीस पाँच सौ पे है ना, ठीक है, और अगर मान लो आपने long straddle कर रखा है तो आप गए। आप क्यों गए? क्योंकि मैक्स पेन पॉइंट एक ऐसा पॉइंट होता है कि अगर मार्केट मैक्स पेन पॉइंट पे, मैक्स पेन पॉइंट पे एक्सपायर होनी चाहिए। एक्सपायर क्यों होगी वो? क्योंकि जो option सेलर्स हैं आपके, जो आपके option सेलर्स हैं उनको पता है मैक्सिमम प्रॉफिट कब होगा, जब वो मैक्स पेन पॉइंट पे एक्सपायर होगी। तो अगर इस केस में देखा जाए, अगर इक्कीस पाँच सौ पे एक्सपायर होगी ना तो उसको मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। और अगर आपने मान लो इक्कीस पाँच सौ जो आपकी उस टाइम एटीएम स्ट्राइक प्राइस चल रहा है ना, अगर आपने इसका long straddle एग्जीक्यूट कर रखा तो आप गए, अगर आपने इसका long straddle एग्जीक्यूट कर रहा है ना तो आप गए। अब गाइज अब चलते थोड़ा मार्केट की तरफ। मार्केट में आपको लाइव एग्जांपल बताता हूं कि आज, क्योंकि हमें पता है आज हमारा फ्राइडे, आज हमारी सेंसेक्स की एक्सपायरी, कल थर्सडे था तो थर्सडे को आपकी निफ्टी की एक्सपायरी थी, तो कैसे long straddle बनाया जाता है सीधा मार्केट पे चल के बताता हूं आपको, ठीक है, सीधा मार्केट पे चलते हैं अब। सो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हो हमारा मार्केट का चार्ट खुल चुका है और जब भी मैं वीडियो बना रहा हूँ मार्केट सभी लाइव है तो आपको प्राइसेस हो सकता है मूव होते हुए दिखे। तो गाइज अब मैं आपको बताता हूँ कि long straddle को कैसे एग्जीक्यूट करना है, कैसे किन डेज पे उसकी पोजीशन बनाई जाती है, पांच मिनट, पंद्रह मिनट, एक घंटा, डिपेंडिंग की जो आपका स्ट्रैडल है, जो आपका long straddle है, आप उसको स्विंग trading के लिए यूज कर रहे हो, आप उसको इंट्राडे पोजीशंस के लिए यूज कर रहे हो, सारी बात करेंगे। अब मेरे को एक चीज बताओ, अब मेरे को एक चीज बताओ, अभी जब ये मार्केट इस रेंज में फंसी हुई थी, मैंने पंद्रह मिनट में चार्ट लगा रखा है, ठीक है, पंद्रह मिनट में चार्ट लगा रखा है। अब थोड़ा गुफ्तगू करते हैं, गुफ्तगू करते हैं लिख के, अब अच्छे से लिखेंगे चीजों को ताकि और समझ में आए आप लोगों को। जब मार्केट इस रेंज में फंसी हुई थी, अगर आपने मेरी बॉक्स पैटर्न की वीडियो नहीं देखी, जो मेरी बॉक्स पैटर्न की वीडियो है, so go check it out, आपको पता चल जाएगा कि कंसोलिडेशन में मार्केट को कैसे ट्रेड करते हैं। मेरे को एक चीज बताओ, जब मार्केट बाईस हजार एक सौ के लेवल पे थी, ठीक है, जब मार्केट 22,100 के लेवल थी और आपको पता है कि चलो 22,000 का राउंड लेवल है, वहां पे सस्टेन ना करे करे, और एक आपको सेलिंग देखने को मिल रही है, ठीक है, तो long straddle में उसको कैसे मोनेटाइज करना है वो देखो थोड़ा। long straddle की बात कर रहा हूं अभी। आपको क्या करना है, आपको बाईस ट्वेंटी टू वन हंड्रेड का सी पी बाय करना है। क्योंकि क्यों बाय करना है भैया? भैया क्योंकि ये एट द मनी स्ट्राइक है, इसलिए आपको बाय करना है। ये एटीएम स्ट्राइक है, ठीक है, ये एट द मनी स्ट्राइक है, ये आपको बाय करना है, ठीक है। Twenty two one hundred C P at the money buy. अब मेरे को एक चीज बताओ, ये जब मार्केट नीचे आई आपको क्या होगा? आपको क्या होगा? आपको सीई में होगा लॉस, ठीक है, और जो पी आपका, जो आपने पी, ये दोनों पोजीशन बाइंग की है, ये दोनों पोजीशन आपकी बाइंग की है, ठीक है, पी में आपको होगा प्रॉफिट। बट जब आपका जो सी में लॉस होगा ना वो बहुत ही ज्यादा इनसिग्निफिकेंट होगा एज कंपेयर टू जो आपका बम्पर प्रॉफिट हुआ होगा। ये मैं क्यों बोल रहा हूं, मान लो जो दोबारा एग्जांपल लेके बता रहा हूं, सौ रुपए का सीई बाय करा है, पी बाय करा है एक सौ बीस रुपए का, इसमें था नाइन्टी रुपीज का एसएल, इसमें था एक सौ दस रुपए का एक्सएल। मान लो ये तो इसका एसएल हिट हो गया, ये निकल गई पोजीशन, ये आपने अभी भी होल्ड करके रखी होती, उस टाइम की बात कर रहा हूं, अगर होल्ड करके रखी होती ना, मान लो ये ढाई सौ पे चली गई, तो इसमें आपको कितने पॉइंट्स मिले? इसमें आपको मिले 130 पॉइंट माइनस आपका जो दस रुपए का एसएल था, तो आपने क्या किया, 120 पॉइंट करीबन आपने खाली खानी से मतलब क्या है, प्रॉफिट हो गया, ठीक है, 120 पॉइंट आपको प्रॉफिट हो गया। बट इसमें यार मेन चीज क्या है, इसमें आप देखो ना आपका रिस्क कितना कम है। जब आप ट्रेड कर रहे होते हैं ना, जो आपका ट्रेड है वो सारा प्रोबेबिलिटी का गेम है, पूरा trading आपका प्रोबेबिलिटी का गेम है। प्रोबेबिलिटी बढ़ानी कैसे है, रिस्क कम करके। जितना रिस्क कम करते जाओगे उतनी प्रोबेबिलिटी ट्रेड की आपकी डायरेक्शन में जाने की और ज्यादा बढ़ती रहेगी। अब मेरे को एक चीज बताओ, हमने long straddle के बारे में बात करी, हमने बात करी कि at the money C P buy करते हैं हम ऊपर की तरफ की ट्रेड के लिए किसका एसएल हिट होता है, ऊपर की तरफ की ट्रेड के लिए आपका पी बाय जो आपकी पोजीशन होती है उसका एसएल हिट होता है। जब नीचे आ रही होती है मार्केट और आपने ऊपर का कोई at the money CEP buy कर रखा है, उसमें होगा क्या, उसमें आपका क्या होता है, उसमें जो आपका कॉल option है उसमें कॉल option में आपका एसएल हिट होगा, और जो आपका पीई है जब वो इन द मनी बन जाएगा उसका प्रीमियम बहुत ही ज्यादा तेजी से बढ़ेगा। और होगा क्या, एक टाइम ऐसा आएगा जब निफ्टी में प्लस वन होगा ना गाइस, तो आपके option में प्लस वन हो रहा होगा जब वो इन द मनी बन जाएगा। इन द मनी कितना, deep in the money, deep in the money कितना होता है, करीबन स्ट्राइक प्राइस से दो सौ ढाई सौ पॉइंट अंदर, ये हो जाता है आपका डीप इन द मनी। इसमें जो चेंजेस आते हैं वो एग्जैक्टली सेम होते हैं जो आपके निफ्टी में चेंजेस आ रहे होते हैं। तो ये ये चीजों का ध्यान रखना होता है। जब भी ऊपर की ट्रेड जाएगी, एसएल हिट हो जाएगा पोजीशन में, एक पोजीशन आप होल्ड करोगे आपके टारगेट तो उसमें अच्छा प्रॉफिट आपका बनेगा, क्योंकि इस पोजीशन में आपका रिस्क कम है तो प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी आपका ट्रेड आपके डायरेक्शन में जाने के लिए। एसएल कैसे बनाना है, एसएल एक काम करता हूँ, एसएल के लिए ना आपके लिए एक और वीडियो लेके आऊंगा, उसमें बताऊंगा कि एसएल कैसे बनाते हैं, एसएल जो आपका स्टॉप लॉस होता है उसको option चार्ट से स्टॉक्स में, इंडेक्स में कैसे बनाते हैं, इंडेक्स में अलग क्यों बनता है, option चार्ट में कैसे बनेगा, एसएल पे एक वीडियो लेके आता हूँ, ठीक है।
तो गाइज आज हमारी जो पूरी वीडियो थी वो long straddle के ऊपर थी। तो आई होप आपको मेरी long straddle के ऊपर एक अच्छी कॉन्सेप्चुअल, एक इन डेप्थ वीडियो अच्छी लगी होगी। So guys please like share and subscribe to our channel. अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ हमारी वीडियोस को जरूर share करिए। काफ़ी मेहनत करते हैं हम आपके लिए इस कंटेंट को डिलीवर करने के लिए, और जब आप लाइक करते हैं, share करते हैं हमारी वीडियोस, हमारे जो व्यूज़ हैं वो बढ़ते हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है और हम और अच्छा और, और बेहतरीन कंटेंट आपकी तरफ डिलीवर करने के लिए और मेहनत करते हैं। और गाइज कमेंट्स में ज़रूर बताना कि अगर आपने कभी straddle, जो आपकी long straddle होती है, वो टेक्निक कभी यूज़ करी है पैसे बनाने के लिए, और अगर करिए तो कौन सा सिनेरियो था। long straddle ने कोविड के टाइम में बहुत अच्छा, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा सडन फॉल कर रही थी, आपका विक्स का जो हाई था वो 84, 85 का था, उस टाइम भी long straddle ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। ओवरऑल जब long straddle को परफॉर्म करना होता है, it is a very very good strategy, probability बढ़ा देता है, रिस्क कम कर देता है। और यही पूरा एक ट्रेडर्स का जो माइंडसेट होता है कि भैया जब भी हम ट्रेड में एंटर हो रहे हैं हमें हमारा रिस्क कम चाहिए, हमें जो पैसे मार्केट को देने हैं, जो हमें लॉस में पैसे देने हैं मार्केट को, वो कम से कम देने हैं, और हमें अपने जो अपनी पैसा, अपना जो पैसा जेब में डालना है वो ज़्यादा से ज़्यादा डालना है। तो guys please like share and subscribe to our channel, stay tuned, please comment on all our videos. कोई भी बेसिक से बेसिक डाउट है, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, बेसिक से बेसिक डाउट कमेंट करो वीडियो में, शर्माना नहीं है भाई, पैसे बनाने आए हो stock market, पैसे बना के ही जाओ, नॉलेज बढ़ाते जाओ अपनी। मैं खुद रिप्लाई करूंगा, जो भी आपके डाउट्स हैं उनको प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा आप। And thank you for watching our video, will be back with another great video. Thank you so much for watching, see you, bye.